नमस्कार, Utkarsh Classes में आपका स्वागत है। कॉमर्स फर्स्ट ग्रेड का टॉपिक है मूल्यह्रास Depreciation. टॉपिक है आपका मूल्यह्रास Depreciation. Depreciation शब्द जो है, मूल्यह्रास जो शब्द है वो लेटिन भाषा के डिप्लेशन से लिया गया है, जिसका मतलब होता है संपत्ति के मूल्य में कमी। ये जो Depreciation शब्द है वो कहाँ से लिया गया है? लेटिन भाषा के, लेटिन भाषा के लेटिन भाषा के लेटिन भाषा के डिप्लेशन से लिया गया है, डिप्लेशन से लिया गया है, जिसका मतलब होता है संपत्ति के मूल्य में कमी, संपत्ति के मूल्य में कमी। ठीक है, तो ये लेटिन शब्द डिप्लेशन से लिया गया है और जिसका मतलब क्या होता है? संपत्ति के मूल्य में कमी। Depreciation का टॉपिक पढ़ने से पहले अपने को कुछ शब्दों के अर्थ जानना जरूरी है। सबसे पहले अपन बात करते हैं Depreciation का अर्थ ही मूल्यह्रास। मूल्यह्रास, मूल्यह्रास को हम बोलते हैं Depreciation. स्थायी संपत्तियों का निरंतर उपयोग करने से उनके मूल्य में होने वाली कमी या न्यूनता मूल्यह्रास कहलाती है। स्थायी संपत्तियों का निरंतर उपयोग करने से उनके मूल्य में जो कमी होती है उसको अपन क्या बोलते हैं? मूल्यह्रास बोलते हैं। ठीक है, दूसरा एक शब्द है अप्रचलन। अप्रचलन इसको हम बोलते हैं एब्सोल्सेंस। अप्रचलन, अप्रचलन का मतलब क्या होता है वो समझते हैं अपन। जैसे ही कोई नई आविष्कार आता है, नई टेक्नोलॉजी आ जाती है, तो मार्केट के अंदर पुरानी चीजें बाहर हो जाती है, उन्हें कोई खरीदता नहीं है, तो उसको जो वस्तुएं अप्रचलित हो गई है, बाहर हो गई है, वो अप्रचलन के अंदर आता है। जैसे मीनिंग की बात करें पहले तो अपन के, जैसे कोई नया आविष्कार आ जाता है, नए आविष्कार के आने से या नई तकनीकी के आने से, नई टेक्नोलॉजी के आने से मूल्य में कमी, नई टेक्नोलॉजी के आने से संपत्ति के मूल्य में कमी होना किसमें आता है? डिप्लेक्शन के अंदर आता है। जैसे पहले क्या है, कंप्यूटर के अंदर क्या चलते थे? मॉनिटर चलते थे, है ना, बड़े बड़े मॉनिटर कितनी स्पेस रोकते थे, उसका स्थान किसने ले लिया? एलईडी या एलसीडी ने ले लिया। उनका स्थान के लिए किसने लिया? एलईडी या एलसीडी। तो अब मॉनिटर क्या हो गई? अप्रचलित हो गई, आपके ऑब्सोलेसेंस में आ जाते हैं। ठीक है, एक शब्द आता है आपका रिक्तीकरण। रिक्तीकरण जिसको हम बोलते हैं डिप्लेक्शन।
डिप्लेक्शन, रिक्तीकरण। रिक्तीकरण जो शब्द है, डिप्लेक्शन जो शब्द है, जो प्राकृतिक संसाधन होते हैं, नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं, उनसे जो अपनी संपत्तियां मिलती है उनके मूल्य में जो धीरे धीरे कमी होती है वो खत्म हो जाती है, उनको अपन बोलते हैं रिक्तीकरण या डिप्लेक्शन। यानी नेचुरल रिसोर्सेज, प्राकृतिक संसाधनों से, प्राकृतिक संसाधनों से या प्राकृतिक संसाधनों के मूल्य में होने वाली कमी, जैसे तेल के कुएं हैं धीरे धीरे खत्म होंगे, है ना, कोई पत्थर की खाने हैं वो क्या होगी, धीरे धीरे खत्म होगी, तो वो रिक्तीकरण में आता है, डिप्लेक्शन के अंदर आता है। ठीक है, तो ये आपके शब्द थे, ध्यान रखने थे आपको। अब अपन बात करते हैं मूल्यह्रास के Depreciation की। मूल्यह्रास या Depreciation. मूल्यह्रास स्थायी संपत्तियों का निरंतर उपयोग करने से उनके मूल्य में जो कमी होती है उसको अपन क्या बोलते हैं, मूल्यह्रास बोलते हैं। ये तो इसका अर्थ हो गया। अब इसके लिए अधिनियम कौन सा है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सिक्स, ए आर सिक्स। मूल्यह्रास के लिए अधिनियम जो बना है वो कौन सा है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सिक्स है। Depreciation हेतु ये है। दूसरी बात, स्थायी संपत्तियां जो होती है उनके मूल्य में होने वाली कमी को मूल्यह्रास बोलते हैं, लेकिन एक ऐसी स्थायी संपत्ति है जिस पर मूल्यह्रास नहीं लगता है, उसका नाम है भूमि। भूमि क्या है, इसका अपवाद हो गया। भूमि क्या है, स्थायी संपत्ति है, फिर भी इस पर मूल्यह्रास नहीं लगता है। भूमि एक स्थायी संपत्ति है, इस पर ह्रास नहीं लगता है, इस पर ह्रास नहीं लगता है, ठीक है ना। स्थायी संपत्ति है फिर भी इस पर मूल्य ह्रास नहीं लगता है, क्योंकि भूमि की वैल्यू कम नहीं होती है, बढ़ती बढ़ती जाती है। अब हम बात करते हैं कि मूल्य ह्रास लगाने के कारण क्या है, मूल्य ह्रास क्यों लगाया जाए, मूल्य ह्रास के कारण क्या है, उद्देश्य क्या है जिस वजह से मूल्य ह्रास लगाया जाता है, मूल्य ह्रास के कारण या उद्देश्य। सबसे पहले बात करते हैं कोष की व्यवस्था करने के लिए, फंड की व्यवस्था करने के लिए। अगर आपको कोष की व्यवस्था करनी है, फंड की व्यवस्था करनी है, तो आपको मूल्य ह्रास लगाना पड़ेगा, क्योंकि जो स्थायी संपत्ति खरीदते हो उसमें बहुत ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करना पड़ता है, तो उतनी व्यवस्था हाथों हाथ नहीं होती है। तो कितना पैसा हर मंथ या हर साल बचा करके रखा जाए ताकि आपका उस स्थायी संपत्ति की वापस से आप व्यवस्था कर सको। <clears throat> कोष व्यवस्था के लिए या संपत्तियों की प्रतिस्थापित करने के लिए, जब आपको वापस नहीं लगानी हो, प्रतिस्थापित करने का मतलब आपको नहीं लगानी हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए पैसों की व्यवस्था करनी पड़ेगी। तो पहला मूल्य ह्रास लगाने का कारण क्या है, कोष व्यवस्था करने के लिए। दूसरा, सही लाभ हानि की गणना करने के लिए, सही लाभ हानि की यानी प्रॉफिट एंड लॉस की गणना करने के लिए, सही आर्थिक स्थिति का पता लगाने के लिए, इकोनॉमिक जो कंडीशन है वो सही अगर आपको पता लगाना है आर्थिक स्थिति का, तो आपको मूल्य ह्रास लगाना पड़ेगा, Depreciation चार्ज करना पड़ेगा। तीसरा जो इसका कारण है वो है असेट्स की कॉस्ट को उसके जीवन काल में बांटने के लिए, यानी संपत्ति की लागत को, संपत्ति की लागत को उसके जीवन काल में बांटने के लिए, उसके जीवन काल में बराबर बांटने के लिए आपको मूल्यह्रास लगाना जरूरी होता है। चौथा अपन कारण देखते हैं कि जो प्रोडक्शन हो रहा है उसकी कॉस्ट निकालना, उत्पादन लागत जब निकालनी हो तो उसमें संपत्ति पर मूल्यह्रास लगाना जरूरी होता है। प्रोडक्शन कॉस्ट जब निकालनी हो तो मूल्यह्रास लगाना जरूरी होता है। पांचवा अपन कारण देखते हैं इसका, फिफ्थ रीजन देखते हैं कि कंपनी एक्ट जो 2013 है, कंपनी एक्ट 2013, इसने क्या कह दिया कि लाभांश अगर आपको बांटना है, डिविडेंड अगर आपको बांटना है, लाभांश बांटने से पूर्व, लाभांश बांटने से पूर्व आपको स्थायी संपत्तियों पर Depreciation लगाना अनिवार्य है, अन्यथा आप लाभांश नहीं बांट सकते, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते। <clears throat> तो ये मूल्यह्रास के कारण थे। क्यों लगाते हैं मूल्यह्रास? कोष की व्यवस्था करने के लिए, ताकि संपत्तियों को प्रतिस्थापित किया जा सकते। नंबर दो, सही लाभ हानि का पता और सही आर्थिक स्थिति का पता लगाने के लिए मूल्यह्रास लगाया जाता है। तीसरा, संपत्ति की लागत को उसके उपयोगी जीवन काल में बराबर बांटने के लिए मूल्यह्रास लगाया जाता है। चौथा, उत्पादन की लागत ज्ञात करने के लिए मूल्यह्रास लगाया जाता है। और पांचवा, कंपनी एक्ट है, उसने कह रखा है, कंपनी एक्ट का जो सेक्शन है ना वन टू थ्री, कंपनी एक्ट का सेक्शन है वन टू थ्री एक सौ तेईस, उसने कह रखा है कि अगर आपको डिविडेंड बांटना है तो पहले क्या करना पड़ेगा, मूल्यह्रास लगाना पड़ेगा, अदरवाइज आप डिविडेंड को डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते हो। तो ये मूल्यह्रास की क्या थी हमारी कारण थे, हमने क्या देख लिया, मूल्यह्रास का अर्थ देख लिया, अप्रचलन का अर्थ देख लिया, रिक्तीकरण देख लिया, मूल्यह्रास क्या है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इसके लिए सिक्स है, है ना, भूमि पर मूल्यह्रास लगता नहीं है, और इसके महत्वपूर्ण कारणों का भी एनालिसिस कर लिया। अब अपन बात करते हैं मूल्यह्रास का लेखांकन कैसे होता है, मूल्यह्रास का लेखांकन कैसे होता है, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ Depreciation, मूल्यह्रास का लेखांकन, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ Depreciation. मूल्यह्रास के लेखांकन के दो मेथड है। पहला, मूल्यह्रास के लेखांकन के कितने मेथड है, दो मेथड है। पहला है Depreciation के लिए जब प्रावधान नहीं बनाया जाए, जब ह्रास के लिए प्रावधान, ह्रास के लिए प्रावधान नहीं बनाया जाए, जब ह्रास के लिए प्रावधान नहीं बनाया जाए, जब Depreciation के लिए प्रोविजन क्रिएट नहीं किया जाए, और दूसरा जब ह्रास के लिए प्रावधान बनाया जाए, जब ह्रास के लिए प्रावधान यानी प्रोविजन प्रावधान बनाया बनाया जाए बनाया जाए। पहली वाली स्थिति की बात करें, पहली वाली स्थिति में जब Depreciation लगाया जाता है, Depreciation लगाया जाता है तो Depreciation लगाने पर, Depreciation लगाने पर संपत्तियों पर मूल्यह्रास लगाने पर एंट्री की जाती है depreciation account debit, depreciation account debit to fixed assets account. ऐसा कब करना है? जब ह्रास के लिए प्रावधान नहीं बनाते हैं तो depreciation account debit to fixed assets account. दूसरा, अब उस Depreciation को अपलिखित करने पर, रिटर्न ऑफ करने पर Depreciation को क्या करेंगे? अपलिखित करेंगे। तो अपलिखित पी एंड एल से करेंगे और पी एंड एल से कोई राशि लेते हैं तो पी एंड एल को क्या करते हैं? डेबिट करते हैं। P and L account debit to depreciation account, P and L account debit to depreciation account. ये दो एंट्रियां कब बनती है? जब ह्रास के लिए प्रावधान नहीं किया जाए। अब अपन बात करते हैं जब ह्रास के लिए प्रावधान किया जाए तो Depreciation लगाने पर, Depreciation लगाने पर एंट्री बनती है आपकी depreciation account debit to provision for depreciation, to provision for depreciation account. जब ह्रास के लिए प्रावधान बनाया जाता है तो Depreciation लगाने पर एंट्री क्या बनती है? Depreciation account debit to provision for depreciation. अब Depreciation को क्या करते हैं? रिटर्न ऑफ करते हैं। रिटर्न ऑफ करते हैं तो एंट्री बनती है profit and loss account debit to depreciation account, profit and loss account debit to depreciation account. ये दो एंट्रियां बनती है ह्रास के लिए प्रावधान बनाने पर। ध्यान दीजिएगा, इन दोनों एंट्रियों की जगह, इस एंट्री और इस एंट्री की जगह, दोनों की जगह अपन चाहे तो एक एंट्री भी कर सकते हैं। ये जो दोनों एंट्री है ना, ये वाली और ये, इसकी जगह चाहे तो एक एंट्री भी कर सकते हैं। देखो Depreciation यहाँ पे डेबिट हो रहा है और Depreciation क्रेडिट हो रहा है, तो Depreciation से Depreciation कट जाता है, बचता क्या है? P and L to provision for depreciation. तो एक एंट्री भी कर सकते हैं। क्या? Profit and loss account debit to provision for depreciation account, एक एंट्री भी बन सकती है। तो ह्रास के लेखांकन के लिए दो मेथड आपके पास। पहला, जब ह्रास के लिए प्रावधान नहीं बनाया जाए तो Depreciation लगाने पर एंट्री होती है Depreciation टू फिक्स असेट्स, और इस Depreciation को पी एंड एल में ट्रांसफर करने पर पी एंड एल टू Depreciation. और Depreciation के लिए जब ह्रास बनाया जाए यानी प्रोविजन क्रिएट किया जाए Depreciation के लिए, तो पहली एंट्री बनती है Depreciation लगाने पर depreciation account debit to provision for depreciation, और इस Depreciation को पी एंड एल से अपलिखित करने पर पी एंड एल टू Depreciation. इन दोनों की जगह, इन दोनों एंट्रियों की जगह अगर एक एंट्री करना अपन चाहे तो एंट्री बन जाएगी P and L account debit to provision for depreciation. ये थी मूल्यह्रास के लेखांकन की प्रविष्टियां, एंट्रियां कैसे की जाती है। अब अपन बात करते हैं मूल्यह्रास के लेखांकन की विधियां कितनी है। मूल्यह्रास के लेखांकन की विधियां, तो बात कर रहे हैं मूल्यह्रास के लेखांकन की विधियां। मूल्यह्रास मूल्यह्रास के लेखांकन, मूल्यह्रास, मूल्यह्रास की विधियां, मूल्यह्रास की विधियां, मूल्यह्रास की विधियों की बात करें अपन, मूल्यह्रास की जो विधियां हैं उसमें अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सिक्स ए एस सिक्स लेखा मानक छह के अनुसार मूल्यह्रास के लेखांकन की दो विधियां बताई गई है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सिक्स के अनुसार लेखा मानक छह के हिसाब से मूल्यह्रास के लेखांकन की दो विधियां हैं, सिर्फ दो विधियां बताई गई है। पहली है स्थायी किस्त विधि, स्थायी किस्त विधि, पहली विधि का नाम है स्थायी किस्त विधि, और दूसरी विधि का नाम है क्रमागत, क्रमागत विधि, डायमिनिशिंग मेथड, क्रमागत विधि। ये दो विधियां मूल्यह्रास के लेखांकन की, ये किसमें बताई गई है? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड छह में बताई गई है। दो ही विधियां बता रखी है। अपन डिस्कस करते हैं पहली विधि की। पहली स्थायी, स्थायी किस्त विधि, स्थायी किस्त विधि की हम बात करें, स्थायी किस्त विधि मूल्यह्रास के लेखांकन की पहली विधि है स्थायी किस्त विधि। देखो इसके नाम से ही क्लियर है, स्थायी का मतलब फिक्स, इंस्टॉलमेंट एक निश्चित टाइम में मेथड। इस विधि के अनुसार जो हमारी स्थायी संपत्तियां हैं उन पर ह्रास एक निश्चित दर से लगाया जाता है। इनकी एक निश्चित दर होती है, फिक्स दर दे रखी होगी, उसी दर के हिसाब से लगाया जाएगा। इस विधि के अनुसार हर वर्ष प्रतिवर्ष ह्रास की राशि समान रहती है। जो Depreciation वो एक समान होगा, जो पहले साल होगा वही अगले साल होगा। स्थायी किस्त विधि से अगर मूल्य ह्रास लगाया जाता है तो संपत्ति का मूल्य शून्य हो जाता है। लास्ट में संपत्ति का मूल्य कितना हो जाएगा? शून्य हो जाएगा, क्योंकि वो फिक्स लगता है और ओरिजिनल कॉस्ट पे लगता है। तो ये स्थायी किस्त विधि के आ, हमने बात की है। और स्थायी जो किस्त विधि है उसका जो अन्य नाम है, इसको हम आ, मूल लागत विधि, ओरिजिनल कॉस्ट विधि, सीधी रेखा विधि, स्ट्रेट लाइन मेथड, सरल रेखा विधि के नाम से भी जानते हैं। तो ये हमारी है स्थायी किस्त विधि। हम पॉइंट टू पॉइंट बात कर रहे हैं स्थायी किस्त विधि की। स्थायी किस्त विधि में क्या क्या है? सबसे पहले हम बात करें स्थायी किस्त विधि जो होती है उस पर जो ह्रास लगता है वो मूल लागत पर लगता है। मूल लागत, मूल लागत का मतलब ओरिजिनल कॉस्ट। ह्रास किस पर लगेगा? मूल लागत पर लगेगा। नंबर दूसरी बात, स्थायी किस्त विधि में जो ह्रास लगेगा वो मूल लागत पर लगेगा और ह्रास की दर प्रतिवर्ष समान रहती है। ह्रास भी समान लगता है, ह्रास प्रतिवर्ष समान, प्रतिवर्ष समान रहता है। अगर पहले साल ह्रास आपका दस हजार लगा है तो अगले साल भी कितना रहेगा? दस हजार ही रहेगा। तीसरी इसकी जो विशेषता है वो है कि शेष शून्य हो जाएगा। अंततः इसका शेष क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। चौथी इसकी बात है, ये उन संपत्तियों के लिए महत्वपूर्ण है जिनका निश्चित जीवन काल होता है। कैसा जीवन काल? निश्चित जीवन काल। निश्चित जीवन काल वाली जो संपत्तियां हैं उनके लिए ये जरूरी है, अच्छी है। या इसका दूसरा नाम या अदर नाम मूल लागत भी है, मूल लागत विधि भी है। इसको सीधी रेखा विधि, सरल रेखा विधि, स्ट्रेट लाइन मेथड भी बोलते हैं, सरल रेखा विधि भी बोलते हैं, सीधी रेखा विधि भी बोलते हैं। तो स्थायी किस्त विधि के अंदर सबसे पहली बात क्या है कि मूल लागत, जो Depreciation लगेगा वो किस पर लगेगा? मूल लागत पर लगेगा, ओरिजिनल कॉस्ट पर लगेगा। मान लो कि एक स्थायी संपत्ति हमने नब्बे हजार रुपए में खरीदी और उसको स्थापित करने में, एस्टेब्लिश करने में दस हजार रुपये और खर्च किए, तो टोटल हो गई मूल लागत हमारी एक लाख। अब हर वर्ष जो ह्रास लगेगा वो एक लाख रुपए पर लगेगा, इसको बोलते हैं मूल लागत। ठीक है जी, मूल लागत पर। नंबर दो, मूल्य ह्रास जो है वो प्रतिवर्ष समान लगेगा। मान लेता हूं कि एक लाख रुपए अगर किसी असेट्स की आ, मूल लागत है और उस पर प्रतिवर्ष ह्रास दस प्रतिशत लगाया जाता है तो एक लाख का दस प्रतिशत दस हजार रुपये होता है। तो उस फिक्स्ड असेट्स पर हर साल कितना ह्रास लगाया जाएगा? दस हजार रुपये ही लगाया जाएगा और हर वर्ष प्रतिवर्ष समान रहेगा, अगले साल पर भी वो सेम रहेगा। तो स्थायी किस्त विधि में ह्रास की दर क्या रहती है? समान रहती है। क्लियर? नंबर तीसरी महत्वपूर्ण बात, चूंकि इस पर, इस विधि में मूल लागत पर ह्रास चार्ज किया जाता है तो अंततः जो संपत्ति है उसका मूल्य शून्य हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये ध्यान रखना है। इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस विधि से ह्रास लगाने पर संपत्ति का मूल्य शून्य हो जाता है, तो आपका आंसर क्या होगा? स्थायी किस्त विधि। किस विधि से ह्रास लगाने पर संपत्ति का मूल्य शून्य हो जाता है, तो हमारा आंसर क्या होगा? स्थायी किस्त विधि। क्लियर? चौथी इसकी महत्वपूर्ण बात है, ये उन संपत्तियों के लिए अच्छी है जिनका जीवन काल निश्चित होता है। निश्चित जीवन काल वाली संपत्तियों के लिए अच्छी है। जैसे निश्चित जीवन काल का अपन एग्जाम्पल ले तो फर्नीचर, फर्नीचर वगैरह है तो उन पर आप मूल्यह्रास ये लगा सकते हैं, स्थायी किस्त विधि लगा सकते हैं। पांचवा इसका महत्वपूर्ण पॉइंट है आपका, इसका अन्य जो नाम है मूल लागत विधि भी है और सीधी रेखा विधि भी है। यहाँ सीधी रेखा विधि का मतलब यह है कि इस पर जब ह्रास लगाते हैं, इस विधि से जब ह्रास लगाते हैं तो उसका अगर आप डायग्राम अगर बनाते हैं अपन, तो डायग्राम किस तरह से बनता है देखना। मान लेते हैं इस तरह से अपन डायग्राम बना रहे हैं, तो डायग्राम के अंदर क्या रहेगा, मान लेते हैं कि ये इधर तो वर्ष है, इधर ईयर है, ये फर्स्ट ईयर, ये सेकंड ईयर, ये थर्ड ईयर, ये फोर्थ ईयर, ये फिफ्थ ईयर, इस तरह से आपका ईयर है। और इधर अपन है Depreciation, Depreciation की ये two thousand, four thousand, six thousand, eight thousand, ten thousand, ये अपन ने किसके रखा है, Depreciation का रखा है। और यहाँ पे रखा है अपन ने वर्ष। और मान लेते हैं कि किसी संपत्ति पर ये two thousand, four thousand, six thousand, eight thousand, ten thousand, और मान लेते हैं कि एक संपत्ति है जिस पर प्रतिवर्ष राहस की राशि होती है छः हज़ार, प्रतिवर्ष राहस की राशि कितनी होती है, छः हज़ार। उस संपत्ति पर अपने को Depreciation लगाना है तो छः हज़ार अब अपन यहाँ पे देखते हैं, पहले साल ये फर्स्ट ईयर, यहाँ सेकंड ईयर, ये थर्ड ईयर, तो पहले साल यहाँ इसको अपन डोट करते हैं तो छः हज़ार पे यहाँ डोट हो जाएगा। इसको अलग से अपन करते हैं, थोड़ा सा शो करते हैं, यहाँ डोट करते हैं इसको, देखो ये लो जी, पहले साल का ये ऐसे हो जाएगा, दूसरे साल फिर 6000 Depreciation लगेगा, तीसरे साल फिर 6000 रुपये Depreciation लगेगा, चौथी साल फिर 6000 Depreciation लगेगा, पांचवीं साल फिर 6000 Depreciation लगेगा। अब अगर इससे अपन इसको रेखा खींचे यहाँ पे इसमें, तो ये रेखा हमारी इस तरह से होती है, लाइन सीधी स्ट्रेट होती है। हो रही है कि नहीं हो रही है? हो रही है ना। तो यानी सरल रेखा सीधी रेखा, इस विधि से राहत चार्ज करने से हमारा जो डायग्राम बनता है वो एकदम सीधा स्ट्रेट बनता है, इसलिए इसका नाम क्या है, सीधी रेखा विधि या सरल रेखा विधि भी है। तो ये हमने पॉइंट पढ़े हैं आपके स्थायी किस्त विधि की हमने बात की है। तो स्थायी किस्त विधि क्या होती है आपको आई होप अच्छे से समझ आ गया होगा, ठीक है जी। अब स्थायी किस्त विधि के अंदर जो Depreciation चार्ज किया जाता है उसके हम फॉर्मूले की बात करते हैं। स्थायी किस्त विधि में जब Depreciation चार्ज किया जाएगा तो उसके फॉर्मूले की बात करते हैं। फॉर्मूला लिखते हैं अपन, मूल्य ह्रास बराबर मूल्य ह्रास Depreciation बराबर संपत्ति की लागत, संपत्ति की लागत, संपत्ति की लागत संपत्ति की लागत माइनस अवशिष्ट मूल्य, अवशिष्ट मूल्य और डिवाइड बाई भाग देना है संपत्ति का उपयोगी जीवन काल, संपत्ति का उपयोगी जीवन काल, उपयोगी जीवन काल। और इस जीवन काल किसमें होगा? वो में होगा संपत्ति का उपयोगी जीवन काल। ये फॉर्मूला किसका हो गया जी? हमारा मूल्य ह्रास का Depreciation का हो गया। एक छोटा सा फॉर्मूला अपन यहाँ पे और फीड कर लेते हैं, मूल्य ह्रास की दर का, मूल्य ह्रास की दर, अगर मूल्य ह्रास की दर की बात हो तो ये भी फॉर्मूला अपन फीड कर लेते हैं, लिख लेते हैं। मूल्य ह्रास की दर अगर अपने को निकालनी हो तो वो कैसे होगा जी? मूल्य ह्रास की दर निकालने का तरीका होगा मूल्य ह्रास प्रति वर्ष, Depreciation पर ईयर, मूल्य ह्रास प्रति वर्ष डिवाइड बाई देना है संपत्ति की लागत, संपत्ति की लागत, संपत्ति की लागत का मतलब original cost of assets into सौ, सौ से मल्टीप्लाई कर देना। अगर अपन ऐसा करते हैं तो हमारे पास मूल्यह्रास की दर आ जाती है। तो ध्यान से देखिएगा, मूल्यह्रास का फॉर्मूला क्या होता है, किस विधि के अंदर, स्थायी किस्त विधि के अंदर। मूल्यह्रास का हमारा फॉर्मूला है संपत्ति की लागत, कॉस्ट ऑफ असेट्स माइनस अवशिष्ट मूल्य डिवाइड बाई संपत्ति का उपयोगी जीवन काल वर्षों में। तो संपत्ति की लागत क्या होती है, ये ध्यान से देखना चाहिए। यहां संपत्ति की लागत का मतलब खरीदा गया मूल्य ही नहीं है, लागत का मतलब है इसके अंदर खरीदा गया मूल्य प्लस इसको लाने में जो लगा है वो मूल्य प्लस स्थापना व्यय, जब जोड़ देते हैं तब संपत्ति की लागत आती है। यानी purchasing price, purchasing price plus जो कैरीज का इसका एक्सपेंसेस लगा है वो प्लस एस्टेब्लिशमेंट एक्सपेंसेस, तीनों को जोड़ते हैं तब हमारे पास क्या आएगी, संपत्ति की लागत आएगी, संपत्ति की लागत आएगी। ठीक है जी। उसके बाद में आपको एक है अवशिष्ट मूल्य, जिसको हम बोलते हैं स्क्रैप वैल्यू, अवशिष्ट मूल्य या स्क्रैप वैल्यू। स्क्रैप वैल्यू वो होती है कि संपत्ति का उपयोगी जीवन काल समाप्त हो गया, जो संपत्ति जितने साल काम में लेनी थी अब कोई काम की नहीं है हमारे, तो उसको बेचते हैं, उस स्क्रैप को बोलते हैं, अवशेष जो बचता है उसको बेचने से जो राशि हमें मिलती है उसको हम अवशिष्ट मूल्य या स्क्रैप वैल्यू बोलते हैं।
संपत्ति का जीवन काल समाप्त होने के बाद में उसका जो अवशेष बचता है उसको अपन रद्दी के भाव में जब बेचते हैं, किसी को भी बेचेंगे उससे जो राशि मिलती है उसको हम अवशिष्ट मूल्य बोलते हैं। क्लियर? तो अवशिष्ट मूल्य लागत में से क्या करना अपने को, माइनस करना है, घटा देना है, और फिर डिवाइड क्या करना है, संपत्ति का उपयोगी जीवन काल वर्षों में, कितने साल संपत्ति आपकी चलेगी, पांच साल दस साल जो भी है उसका भाग दे देना है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, मूल्यह्रास आ जाएगा कि Depreciation कितना है ये आ जाएगा। क्लियर? सबको समझ में आ गया अच्छे से। अब हम बात करते हैं मूल्यह्रास की दर। मूल्यह्रास की दर कैसे कैलकुलेट करेंगे। मूल्यह्रास की दर फॉर्मूला है, मूल्यह्रास प्रतिवर्ष कितना लगाया गया है, Depreciation पर ईयर, डिवाइड किससे करना है, भाग किससे देना है, संपत्ति की लागत कॉस्ट ऑफ असेट्स, और इनटू करना है, तो हमारे पास क्या आ जाएगी, मूल्यह्रास की दर। तो इस तरह से हम स्थायी विधि से मूल्यह्रास और मूल्यह्रास की दर बड़ी आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है, सबको अच्छे से समझ आ गया होगा। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल ले रहे हैं, ठीक है जी। क्रय मूल्य है एक संपत्ति का, क्रय मूल्य यानी खरीदा गया मूल्य एक संपत्ति का है एक लाख अस्सी हजार रुपए। उसको स्थापित करने में स्थापना व्यय एस्टेब्लिशमेंट एक्सपेंसेस, एस्टेब्लिशमेंट एक्सपेंसेस लगेगा अपना, आ, इसका स्थापना व्यय मान लेते हैं अपन बीस हजार रुपये। कितना मान लेते हैं, बीस हजार रुपये। और इसका अवशिष्ट जो मूल्य है, स्क्रैप वैल्यू जिसको हम बोलते हैं, अवशिष्ट मूल्य स्क्रैप वैल्यू, वो है आपकी चालीस हजार रुपये। स्क्रैप वैल्यू कितनी है, चालीस हजार रुपये। और संपत्ति का जो जीवन काल है, संपत्ति की जिंदगी जो है, जीवन काल जो है, वो हम एज्यूम कर लेते हैं कितने साल चलेगी, दस वर्ष। संपत्ति हमारी कितने साल चलेगी, दस वर्ष चलेगी। देखो भाई ध्यान से देखना, हमने एग्जाम्पल क्या लिया है कि एक संपत्ति है जिसका क्रय मूल्य, खरीदा गया मूल्य है एक लाख अस्सी हजार रुपये। एक लाख अस्सी हजार रुपये में हमने खरीदी है, और खरीदने के बाद में उस मशीन को, जो संपत्ति है उसको सेट भी करना पड़ता है, एस्टेब्लिश भी करना पड़ता है। तो एस्टेब्लिशमेंट जो एक्सपेंसेस, स्थापना भी है, वो उसके हमने और किए बीस हजार रुपये। ठीक है, तो कुल लागत उसकी कितनी हो जाएगी, एक लाख अस्सी हजार प्लस बीस हजार, यानी इन दोनों को अपने को जोड़ना होगा तब संपत्ति की क्या आएगी, लागत आएगी। ठीक है जी। उसके बाद में है अवशिष्ट मूल्य। अवशिष्ट मूल्य को क्या करना है अपने को, फॉर्मूले में से माइनस करना है, अवशिष्ट मूल्य को अपने को माइनस करना है। फिर उसके बाद में जीवन काल, जीवन काल जो संपत्ति का होता है, जीवन काल दस वर्ष का दे रखा आपको, जीवन काल दस वर्ष का दे रखा। अब इसको अपन सोल्व करते हैं इधर, ठीक है जी। सबसे पहले अपन बात करते हैं इसके मूल्यह्रास के डेफिनेशन की। तो इस क्वेश्चन को यहाँ पे इस तरह से करते हैं, Depreciation इक्वल टू, Depreciation निकालना है, क्या है संपत्ति की लागत एक लाख अस्सी हजार और बीस हजार, दो लाख। ये लो जी, संपत्ति की लागत हमारे पास दो लाख रुपए हो गई।
माइनस अवशिष्ट मूल्य, अवशिष्ट मूल्य कितना है? चालीस हजार रुपये। ये लो जी चालीस हजार रुपये अवशिष्ट मूल्य हो गया। ठीक है जी, ये दो लाख समझ में आ गया कैसे आया? खरीदा गया मूल्य प्लस इसके अंदर क्या जोड़ा है? स्थापना व्यय, दोनों को जोड़ेंगे तब ये आपके पास आएगा। डिवाइड किससे करना है? जीवन काल। जीवन काल कितना है? दस वर्ष है। जीवन काल आपका है दस वर्ष, तो दस वर्ष आप इसमें से क्या करोगे? माइनस करोगे, सॉरी डिवाइड करोगे। अब अपन ऐसे करते हैं, कैलकुलेट करते हैं। दो लाख में से एक लाख, दो लाख में से चालीस हजार घटा दे तो कितने बचेंगे? एक लाख साठ हजार। एक लाख साठ हजार divide by ten equal to सोलह हजार। यानी हर साल Depreciation कितना चार्ज करोगे आप? हर साल Depreciation चार्ज करना आपको दस हजार। ठीक है जी, हर साल Depreciation दस हजार चार्ज करेंगे। अब Depreciation तो कैलकुलेट हो गया, दूसरा अपने को क्या कैलकुलेट करना है इसके अंदर? मूल्यह्रास की दर ज्ञात करनी है। तो मूल्यह्रास की दर जब हम ज्ञात करेंगे तो अपने को क्या करना है, फॉर्मूला लगाना है रेट का। रेट जब आपको निकालनी हो तो फॉर्मूला आपका मूल्यह्रास प्रतिवर्ष, मूल्यह्रास प्रतिवर्ष कितना रहेगा? सोलह हजार रहेगा। ठीक है, और संपत्ति की लागत कितनी है? लागत आपकी दो लाख, संपत्ति की लागत है दो लाख। इंटू कितने से करना है? सौ से। दर निकालने के लिए इंटू कितने से करना पड़ेगा? सौ से करना ही पड़ेगा, कोई हमारे पास ऑप्शन नहीं है। तो सौ से इसको अब अपन मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो उसके बाद में क्या करना है, कैलकुलेट कर लेना है। कैलकुलेट करते हैं तो ये काट देते हैं इसको, तो हमारे पास बचेगा आठ प्रतिशत, एट परसेंट। संपत्ति की लागत कितनी आ जाएगी आपके पास? एट परसेंट आ जाएगी। ठीक है जी, ये आपका हुआ है Depreciation कैलकुलेट करना, कौन से मेथड से? स्थायी किस्त विधि से। ठीक है, एक बार वापस देख लीजिए, क्रय मूल्य था एक लाख अस्सी हज़ार और स्थापना व्यय था बीस हज़ार, दोनों को जोड़ लिया तो संपत्ति की कॉस्ट आ गई। कॉस्ट दो लाख रुपए लिख दी, अवशिष्ट मूल्य चालीस हज़ार रुपये है, माइनस कर दिया और दस साल चलेगी तो हमारे पास Depreciation कितना आ जाएगा? सोलह हज़ार आ जाएगा। अब रेट निकालनी है तो सोलह हज़ार रुपये जो Depreciation प्रतिवर्ष आया है, सोलह हज़ार जो आया है उसको डिवाइड कर देना दो लाख से, इंटू कर देना सौ से, तो हमारे पास रेट आ जाएगी। कितनी परसेंट आ जाएगी? आठ परसेंट। इस तरह से स्थायी किस्त विधि से हम Depreciation निकाल सकते हैं। I hope आपको स्थायी किस्त विधि से Depreciation निकालना आ गया होगा। तो हमने बात की थी मूल्यह्रास के लेखांकन की विधियां, उसमें से जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सिक्स में दे रखी है, पहली वाली तो स्थायी किस्त विधि और दूसरी हमारी क्रमागत विधि। अब हम बात कर रहे हैं क्रमागत ह्रास विधि। क्रमागत ह्रास विधि से Depreciation लगाना, जो सेकंड वाली हमारी विधि है क्रमागत ह्रास विधि, क्रमागत ह्रास विधि। जब हम क्रमागत ह्रास विधि की हम जब बात करते हैं तो क्रमागत ह्रास विधि के अंदर क्या है, इसको हम बोलते हैं diminishing balance method, diminishing balance method, क्रमागत ह्रास विधि या डायमिनिशिंग बैलेंस मेथड स्थायी संपत्ति की दूसरी हमारी महत्वपूर्ण विधि है। इसके महत्वपूर्ण पॉइंट के अंदर बात करें कि ये उन संपत्तियों के लिए अच्छी है जिनका जीवनकाल निश्चित नहीं होता है। इस विधि से Depreciation लगाने से संपत्ति का मूल्य कभी भी शून्य नहीं हो सकता है। क्रमागत ह्रास विधि से मूल्यह्रास चार्ज करने से मूल्यह्रास प्रतिवर्ष अलग अलग दर से आता है। मूल्यह्रास की दर जो होती है वो अलग अलग होती है। और क्रमागत ह्रास विधि से जब मूल्यह्रास चार्ज किया जाता है तो आपके ह्रास का जो इफेक्ट है वो प्रतिवर्ष अलग अलग पड़ता है। अपन पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं। सबसे पहले क्रमागत ह्रास विधि में अपन बात करते हैं नंबर पॉइंट वन की। इसकी जो गणना की जाती है वो रिटर्न डाउन वैल्यू पर की जाती है। किस पर की जाती है? रिटर्न डाउन वैल्यू पर, अपलिखित मूल्य पर की जाती है। और स्थायी किस विधि में किस पर करते थे अपन? ओरिजिनल कॉस्ट पे करते थे, मूल लागत पे करते थे। दूसरा महत्वपूर्ण जो इसकी बात है या दूसरी महत्वपूर्ण इसकी जो बात है वो ये है कि इस विधि में ह्रास क्या है, प्रतिवर्ष घटता रहता है। ह्रास प्रतिवर्ष कम होता रहता है, घटता रहता है, प्रतिवर्ष कम लगेगा, पहली बार ज्यादा, दूसरे साल कितना लगेगा, कम लगेगा। उसके बाद में ये किसके लिए होता है, जिनका जीवन काल निश्चित नहीं होता है, वे संपत्तियां जिनका जीवन काल जीवन काल निश्चित नहीं है, जीवन काल निश्चित नहीं हो, उनके लिए ये अच्छी है। ठीक है जी। जैसे मशीन है, प्लांट है, तो मशीन और प्लांट इनके लिए ये अच्छी नहीं है। ठीक है जी। चौथी अपन इसकी करेक्टरिस्टिक्स की या महत्वपूर्ण बात करें तो वो है शेष शून्य नहीं होता है, शेष शून्य नहीं होगा। ठीक है जी। और बढ़िया वाली बात यह है कि ये सर्वश्रेष्ठ है, सर्वश्रेष्ठ एवं वैज्ञानिक, सर्वश्रेष्ठ एवं वैज्ञानिक विधि है। ठीक है जी। तो क्रमागत ह्रास विधि की और हम बात करते हैं, लास्ट इसके पॉइंट की बात करें तो इसका अन्य नाम क्या क्या है? रिटर्न डाउन वैल्यू भी इसका नाम है। ठीक है। घटती हुई शेष विधि, घटती हुई शेष विधि, घटती हुई शेष विधि भी इसका नाम है। और क्रमागत ह्रास विधि तो है ही है। तो देखिए जी, क्रमागत ह्रास विधि के अंदर जो ह्रास लगाया जाता है वो रिटर्न डाउन वैल्यू पर लगाया जाता है। रिटर्न डाउन वैल्यू का मतलब अपलिखित मूल्य। अपलिखित मूल्य का मतलब ये है, मान लेते हैं कि एक असेट्स की कॉस्ट है एक लाख रुपए, लागत कितनी है एक लाख रुपए, और पहले वर्ष उस पर ह्रास लगाया गया है दस हजार रुपए। पहले वर्ष कितना ह्रास लगाया है दस हजार, तो एक लाख में से अगर हम दस हजार माइनस कर देते हैं तो कितना बचा नब्बे हजार रुपए। इसको हम बोलते हैं रिटर्न डाउन वैल्यू। क्या बोलेंगे? Return down value. तो अगली साल जो ह्रास लगेगा वो रिटर्न डाउन वैल्यू पर लगेगा। ये इस पॉइंट का मतलब है रिटर्न डाउन वैल्यू का, ठीक है जी। दूसरा था प्रतिवर्ष कम होता जाता है। अभी हमने रिटर्न डाउन वैल्यू की बात की कि पहले साल संपत्ति पर लगेगा एक लाख पर ह्रास दस हजार, दूसरे साल रिटर्न डाउन वैल्यू यानी किस पर लगेगा नब्बे हजार पर लगेगा। तो नब्बे हजार पर अगर अपन जैसे पहले वाले के एक लाख का अपन ने दस हजार निकाला था दस परसेंट हो गया, तो दस परसेंट जब अपन नब्बे हजार का निकालेंगे तो कितना आएगा नौ हजार। इसका मतलब ह्रास की दर क्या हुई, सॉरी ह्रास कितना क्या हुआ आपका कम हुआ। पहले वर्ष की तुलना में ह्रास दूसरे वर्ष क्या होगा कम, अगले वर्ष फिर कम। इसका मतलब प्रतिवर्ष ह्रास कम होता जाता है, थोड़ा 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 कम हो जाता है। ये आपका रहा दूसरा। तीसरा, ये उन संपत्तियों के लिए अच्छी है जिनका जीवन काल निश्चित नहीं होता है, यानी अनिश्चित होता है, कभी भी खत्म हो सकती है। जैसे मशीन है, कोई प्लांट है, तो मशीन में तो कुछ भी हो सकता है, कोई भी मिस्टेक आ सकती है, तो उनके लिए अच्छी होती है। चौथी बात इसकी महत्वपूर्ण, इसमें इस विधि से ह्रास लगाने से संपत्तियों का मूल्य कभी भी शून्य नहीं हो सकता। तो ये बड़ी महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट बात है आपकी। क्वेश्चन आपका इस तरह से पूछा जा सकता है कि किस विधि से ह्रास लगाने पर संपत्ति का मूल्य शून्य नहीं हो सकता है, तो कौन सी होगी आपकी क्रमागत ह्रास विधि, जिसको हम रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड भी बोलते हैं। पांचवा, ये सर्वश्रेष्ठ है और वैज्ञानिक है, इसको मान्यता है, कानूनी प्रलेख के रूप में इसको प्रस्तुत कर सकते हैं हम, ठीक है, तो सर्वश्रेष्ठ है। और इसके अन्य नाम रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड है, उसको अपन अपलिखित मूल्य विधि या घटती हुई शेष विधि या क्रमागत विधि भी बोल सकते हैं। तो ये रही हमारी क्रमागत विधि की महत्वपूर्ण बातें। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब अपन लेते हैं इसको कि Depreciation इसमें कैसे कैलकुलेट करते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल, एग्जाम्पल, ठीक है जी। मान लेता हूं एक असेट्स जिसको हमने कितने में खरीदा, परचेज किया है नब्बे हजार रुपए में। एक असेट्स जिसको हमने कितने में खरीदा है, नब्बे हजार रुपए में खरीदा है। और मान लेते हैं कि इसको स्थापित करने में स्थापना व्यय, एस्टेब्लिशमेंट एक्सपेंसेस, स्थापना व्यय इस पर हमने लिए हैं, लिए क्या लगे हैं दस हजार रुपये, स्थापना व्यय दस हजार रुपये लगे। स्क्रैप वैल्यू इसकी मान लेते हैं, स्क्रैप वैल्यू का मतलब होता है अवशिष्ट मूल्य, स्क्रैप वैल्यू अवशिष्ट मूल्य, अवशिष्ट मूल्य इसका मान लो कि होगा बीस हजार रुपये। कितना होगा, बीस हजार रुपये। और जो Depreciation की रेट है, rate of depreciation, rate of depreciation हम मान लेते हैं दस परसेंट है। ठीक है जी, ये हमारा क्वेश्चन है, ध्यान से समझना। परचेज कितने में की संपत्ति आपने नब्बे हजार रुपए में, स्थापित करने में कितने लगाए दस हजार रुपए, स्क्रैप वैल्यू कितनी है बीस हजार रुपए और Depreciation की रेट कितनी है दस परसेंट। सबसे महत्वपूर्ण बात डायमिनिशिंग मेथड के अंदर, रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड के अंदर, ये जो आपका स्क्रैप वैल्यू दे रखा है ये कोई काम का नहीं है। जो आपका स्क्रैप वैल्यू दे रखा है ये, ये कोई काम का नहीं है। किस विधि में, क्रमागत ह्रास विधि में। स्थायी विधि में काम का है क्योंकि फॉर्मूला लगाते हैं उसमें अवशिष्ट मूल्य को क्या करते हैं, माइनस करते हैं। यहाँ ये कोई काम नहीं आएगा, इसको यूज नहीं करना है, स्पेशली ध्यान रखिए आप। अब हम बात करते हैं कि नब्बे हजार रुपये में खरीदा, नब्बे हजार रुपये में खरीदा, तो ये तो परचेजिंग प्राइस, और कितना खर्चा हुआ लाने में नहीं दे रखा, कोई बात नहीं, लेकिन स्थापित करने में खर्चा दे रखा आपको कितना हुआ दस हजार, तो टोटल आपका कितने रुपए लग गए जी, एक लाख रुपए। ये लो जी, आपकी इस संपत्ति की कॉस्ट कितनी आ गई, एक लाख। अवशिष्ट मूल्य से कोई लेना देना नहीं है क्रमागत ह्रास विधि में। अब इसका रेट जो दे रखी है वो कितने परसेंट दे रखी है, दस परसेंट। अब अगर अपन इसका ह्रास कैलकुलेट करें, Depreciation कैलकुलेट करें, फर्स्ट ईयर प्रथम वर्ष, फर्स्ट ईयर इसका जब Depreciation कैलकुलेट करेंगे तो एक लाख हमारी इसकी क्या है, ओरिजिनल कॉस्ट है अभी तक। कौन सी कॉस्ट है, ओरिजिनल कॉस्ट। इस पे कितना परसेंट Depreciation चार्ज करना है, दस परसेंट, कितना हो जाएगा दस हजार। पहले साल प्रथम वर्ष का Depreciation है दस हजार। अब हम बात करते हैं सेकेंड ईयर, दूसरे साल। जैसा कि हमने इसकी विशेषता की बात की थी कि प्रतिवर्ष ह्रास कम हो जाएगा। अब दूसरे साल जो Depreciation लगेगा बताओ ओरिजिनल कॉस्ट पे लगेगा या रिटर्न डाउन वैल्यू पे? रिटर्न डाउन वैल्यू पे। कैसे?
क्योंकि ओरिजिनल कॉस्ट कितनी है? एक लाख, इसमें से Depreciation कितना कम करना है? दस हज़ार। वैल्यू कितनी बची आपकी? सेकेंड ईयर में आपकी रिटर्न डाउन वैल्यू WDV कितनी रहेगी? नाइन्टी थाउजेंड। कैसे? वन लाख तो इसकी कॉस्ट थी, इसमें से माइनस कितना कर दिया हमने? Depreciation, तो रिटर्न डाउन वैल्यू कितनी रहेगी? नब्बे हज़ार। अब Depreciation किस पे लगेगा? नाइन्टी थाउजेंड पे। नाइन्टी थाउजेंड का दस परसेंट कितना हो जाएगा? नौ हज़ार रुपये हो जाएगा। इस तरह से इस पे Depreciation चार्ज, सॉरी नौ हज़ार यहाँ पे ये Depreciation हो जाएगा। फिर नब्बे हज़ार में से नौ हज़ार कम हो जाएंगे, एटी वन थाउजेंड हो जाएगी, उस पर दस परसेंट आठ हज़ार एक सौ हो जाएगा। इस तरह से Depreciation चार्ज किया जाता है। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको अच्छे से। इसको हम बोलते हैं क्रमागत ह्रास विधि पर Depreciation चार्ज करना। तो ये दो महत्वपूर्ण विधियां थी आपकी मूल्यह्रास के लेखांकन की, जो लेखा मानक छह में दे रखी है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड छह में दे रखी है, स्थायी किस्त विधि और क्रमागत ह्रास विधि। ठीक है जी। अब हम और एक दो महत्वपूर्ण विधियां हैं उसकी हम बात कर लेते हैं। तीसरी जो महत्वपूर्ण विधि है वो है अंकों की योग विधि। अंकों की योग विधि, अंकों की योग विधि, number of year method, number of year method, अंकों की योग विधि। अंकों की योग विधि की हम जब बात करें तो बात करते हैं कि ये किसके लिए महत्वपूर्ण है। तो यानी ऐसी संपत्तियां जिनका निश्चित जीवन काल होता है उसके लिए अंकों की योग विधि काम में ली जाती है। जिनका जीवन काल निश्चित होता है उनके लिए काम में ली जाती है। यानी निश्चित जीवन काल वाली संपत्तियों के लिए, निश्चित जीवन काल जिनका होता है उन संपत्तियों के लिए अपन अंकों की योग विधि काम में लेते हैं। इसमें देखो किस तरह से होता है, एक एग्जाम्पल से ही समझते हैं इसको। एक एग्जाम्पल लेते हैं अपन कि एक संपत्ति है, उसका क्रय मूल्य है आपका एक लाख रुपए, ठीक है जी, और उसको स्थापित करने में स्थापना व्यय एस्टेब्लिशमेंट एक्सपेंसेस है आपका पाँच हजार रुपये, और उसका जीवन काल, उसकी लाइफ है कितने साल तक चलेगी? पाँच वर्ष तक। संपत्ति हमारी कितने साल चलेगी? पाँच वर्ष तक चलेगी। अवशिष्ट मूल्य, अवशिष्ट मूल्य यानी स्क्रैप वैल्यू, स्क्रैप वैल्यू रहेगा अपन मान लेते हैं पंद्रह हजार रुपये। अब आपको कहे कि अंकों की योग विधि से अगर इसका Depreciation निकालना है तो किस तरह से निकाला जाएगा। तो देखो जी, सबसे पहले तो आप ये देखिए कि क्रय मूल्य कितना है, एक लाख रुपए, स्थापना व्यय कितना है, पाँच हजार। तो क्रय मूल्य और स्थापना व्यय दोनों को तो जोड़ देंगे तो एक लाख पाँच हजार हो जाएगा। और अवशिष्ट मूल्य इसमें से क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। एक लाख पंद्रह हजार में से, सॉरी, एक लाख पाँच हजार में से पंद्रह हजार माइनस कर देंगे तो हमारे पास कितना रहेगा, नब्बे हजार रुपये। और ये कितने साल तक चलेगी, पाँच साल तक चलेगी। अब देखो इसके नाम से क्लियर है, अंकों की योग विधि। तो अंकों का योग करना, अंक यानी साल, या अंक का मतलब क्या होगा, वर्ष या साल होगा, पांच है ना। तो आप इसको इस तरह से कैलकुलेट करते हैं इस विधि के अंदर। देखो पांचवां वर्ष, उसके बाद में चौथा, उसके बाद में तीसरा, उसके बाद में दूसरा, उसके बाद में पहला। ठीक है, इस तरह से अंकों का योग करना है। देखो पांच वर्ष तक जीवन काल इसका बताया गया हमने, है ना। दस वर्ष होगा तो कितना रखेंगे, पहले दस, फिर नौ, आठ, सात, पांच, इस तरह से। पांच वर्ष तक का जीवन काल है तो सबसे पहले कितना लिखना है, पांच प्लस चार, तीन, दो, एक, लास्ट तक जाना है, एक तक। अब इसको कर देना है अपने को टोटल, इस सब का क्या कर लेना है, टोटल कर लेना है। इन सब का जब हम टोटल लगाएंगे, इसकी जरूरत नहीं है, इसके अंडरलाइन की हटा देता हूं इसको मैं। इन सब का अपन अगर टोटल लगाएंगे तो इनका टोटल कितना आ जाएगा जी, पंद्रह। ये अंकों का योग कितना आ गया, पंद्रह आ गया। अब आप फर्स्ट ईयर जब Depreciation लगाओगे, अब जब फर्स्ट ईयर Depreciation लगाओगे, यानी फर्स्ट ईयर जब Depreciation लगाओगे तो आपका तरीका क्या रहेगा, यहाँ पे कितना लिखा हुआ है, फाइव। फर्स्ट ईयर जब Depreciation लगाओगे तो आपकी सबसे पहले तो यहाँ लिख देते हैं अपन एक लाख पाँच हजार रुपये की आपकी असेट्स थी, उसका अवशिष्ट मूल्य कितना है, पंद्रह हजार। ठीक है, कितना रहेगा, नाइन्टी थाउजेंड। ये तो होगी कॉस्ट अवशिष्ट मूल्य घटाने के बाद। अब पहले साल आपने कितना लिखा था, फाइव, अंक कितना लिखा था, फाइव, ये लिख दीजिए जी फाइव, और अंकों का योग कितना है, पंद्रह, अंकों का योग कितना है, पंद्रह। अब इसको हम काटेंगे तो Depreciation आ जाएगा तीस हजार। काटने पर Depreciation कितना आ जाएगा, तीस हजार। जो मूल्यह्रास आएगा, Depreciation जो आएगा वो कितना आ जाएगा, तीस हजार आ जाएगा। ठीक है, दूसरे साल की बात करें, सेकंड ईयर की बात करें, सेकंड ईयर के अंदर अब इस तरह से कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, आपको डायरेक्ट लिखना है कितना, नब्बे हजार। दूसरे साल का अंक कितना है, चार, डिवाइड कितने से करना है, पंद्रह से, तो कितना आ जाएगा आपके पास, चौबीस हजार। इस तरह से कंटिन्यू कर लेंगे। थर्ड ईयर, तीसरे ईयर की बात करें तो नब्बे हजार Into three by twelve equal to depreciation आ जाएगा अठारह हज़ार। चौथे साल की हम बात करें, फोर्थ ईयर की बात करें तो क्या करना है अपने को, बड़े आराम से बड़े आसानी से नब्बे हज़ार two by fifteen equal to हो जाएगा बारह हज़ार, ठीक है जी। और फिफ्थ ईयर की हम बात करें, लास्ट ईयर जो है इसका Depreciation का जीवन काल का नब्बे हज़ार one by fifteen equal to हम निकालेंगे तो कितना आ जाएगा जी, छः हज़ार। इस तरह से अंकों की योग विधि नंबर ऑफ ईयर मेथड से हम Depreciation कैलकुलेट कर सकते हैं। समझ में आ गया होगा आपको कि निश्चित जीवन काल वाली जो संपत्तियां होती है उसके लिए अंकों की योग विधि से भी Depreciation निकाला जा सकता है। और अंकों की योग विधि में क्या करना है, आपको पहले अंकों का योग कर लेना है। और अंकों का मतलब यहाँ पे क्या है, जितना जीवन काल है। अगर किसी संपत्ति का जीवन काल पांच वर्ष है तो आपको पांच प्लस चार प्लस तीन प्लस दो प्लस एक करना है। अगर किसी संपत्ति का जीवन काल कितना है, चार वर्ष है, तो चार प्लस तीन प्लस दो प्लस एक करना है। जितना अंकों का टोटल आता है, फिर आपको क्या करना है, प्रतिवर्ष ह्रास निकालना है। जैसे पांच वर्ष है तो पांच बट्टे पंद्रह टोटल योग था और इनटू उसके देख लो कॉस्ट के अवशिष्ट मूल्य घटाने के बाद में, जिस तरह से अपन ने एग्जाम्पल में किया है। आपको अच्छे से अंकों की योग विधि समझ आ गई होगी, ठीक है जी। अब हम बात करते हैं एक और विधि हमारी है जिसका नाम है वार्षिकी विधि। क्या नाम है, वार्षिकी विधि। वार्षिकी विधि जिसको हम बोलते हैं एनईटी मेथड। क्या बोलेंगे, एनईटी मेथड बोलेंगे, वार्षिकी विधि बोलेंगे, वार्षिकी विधि। देखो जो हमने स्थायी किस्त विधि की जो बात की थी, क्रमागत ह्रास विधि की बात की थी, उसके जो लिमिटेशंस हैं, जो कमियां हैं या जिसको दोष कह सकते हैं, उनमें यह था कि जितने पैसे विनियोजित किए जाते हैं, इन्वेस्ट किए जाते हैं अमाउंट, उस पर ब्याज की कोई लेखा नहीं होता है, उस पर इंटरेस्ट की कोई बात नहीं की जाती है। लेकिन वार्षिक जो विधि है उस पर विनियोजित राशि पर ब्याज का भी ध्यान रखा जाता है। ये स्पेशली इसके अंदर वार्षिकी विधि के अंदर क्या होता है, जो आपने राशि लगाई है, जो पैसा इन्वेस्ट किया स्थायी संपत्ति में, उस पर जो ब्याज है उसका भी ध्यान रखा जाता है स्पेशली, ठीक है जी। दूसरी बात, ये उन संपत्तियों के लिए अच्छी है जिनको लीज पर लिया जाता है, जिनको लीज पर लिया जाता है, जिनको पट्टे पर लिया जाता है, लीज पर या पट्टे पर जिन संपत्तियों को लिया जाता है उनके लिए बहुत अच्छी है, ठीक है। और तीसरी महत्वपूर्ण बात, ह्रास की दर इसमें भी प्रतिवर्ष क्या रहती है, समान समान रहती है। प्रतिवर्ष ह्रास की दर, सॉरी ह्रास की राशि, ह्रास की दर नहीं, प्रतिवर्ष ह्रास की राशि क्या रहती है इसमें भी समान रहती है। ठीक है जी, तो ये है आपकी वार्षिक की विधि। यानी जो स्थायी किस्त विधि और विनियोग आपका क्रमागत विधि की जो कमियां थी ना, उनको ध्यान में रखते हुए इस विधि का निर्माण किया गया वार्षिक विधि का, एन्युटी मेथड का। तो एन्युटी मेथड के अंदर विनियोजित राशि है उस पर ब्याज का भी ध्यान रखा जाता है, और जो पट्टा या लीज पर जो संपत्तियां आपने ले रखी है उसके लिए जरूरी है, और प्रतिवर्ष राशि इसमें भी क्या रहता है, समान रहता है। अब हम बात करते हैं महत्वपूर्ण बात कि इसका फॉर्मूला क्या है, इसका सूत्र क्या है मूल्यह्रास निकालने का। तो फॉर्मूला लिखिए, मूल्यह्रास यानी Depreciation इक्वल टू, इसका फॉर्मूला मूल्यह्रास बराबर होता है आपका विनियोजित पूंजी, विनियोजित पूंजी इन्वेस्टेड कैपिटल, विनियोजित पूंजी invested capital into PVF, into PVF. PVF का मतलब ये है, पीवीएफ का मतलब है प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, पीवीएफ का मतलब यहाँ पे है प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर। तो ये इसका फॉर्मूला होता है, विनियोजित पूंजी into PVF present value factor. ठीक है, तो ये दो और विधियां हैं, आपको फॉर्मूला अगर पूछ ले या अंकों की योग विधि का किस तरह से कैलकुलेट कर ले आपको पूछ ले तो थोड़ा जानना जरूरी था। वैसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो हमारा दो जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सिक्स में दे रखी है, स्थायी किस्त विधि और क्रमागत ह्रास विधि है। ठीक है जी, अब दो थोड़ा सा महत्वपूर्ण बात कर लेते हैं, नोट लगा करके लिख लीजिए आप, या नोट लगा करके इसको समझ लीजिए। सबसे पहली बात क्या है, जो ह्रास है ना वो है क्या चीज। ह्रास लाभों पर प्रभार है, ह्रास लाभों पर प्रभार है, लाभों पर प्रभार, चार्ज ऑन प्रॉफिट, लाभों पर प्रभार का मतलब चार्ज ऑन प्रॉफिट। ठीक है, चार्ज ऑन प्रॉफिट का मीनिंग क्या है, यानी एक व्यापारी को भले ही लाभ हो या हानि हो, Depreciation लगाना ही लगाना है, उसको हम बोलते हैं लाभों पर प्रभार। यानी चाहे लाभ हो या हानि हो, चाहे प्रॉफिट हो या लॉस हो, आप Depreciation चार्ज करोगे ही करोगे। इसका मतलब वो क्या है, लाभों पर प्रभार है, आपको लगाना ही पड़ेगा। ये लाभों पर प्रभार की बात हुई। ठीक है जी, एक और छोटी सी विधि की हम बात कर लेते हैं, रिक्तीकरण विधि। रिक्तीकरण विधि, रिक्तीकरण विधि, डिप्लेक्शन मेथड जो होती है, रिक्तीकरण विधि। और रिक्तीकरण विधि में डायरेक्ट फॉर्मूला हम बात करते हैं। इसका फॉर्मूला होता है संपत्ति, संपत्ति की मूल लागत, संपत्ति की मूल लागत माइनस अवशिष्ट मूल्य, संपत्ति की मूल लागत माइनस अवशिष्ट मूल्य, अवशिष्ट मूल्य डिवाइड बाई उत्पादन की मात्रा संपूर्ण जीवन काल में ना, ऐसे लिख देते हैं, संपूर्ण जीवन काल, संपूर्ण जीवन काल में उत्पादन मात्रा, पूरे जीवन काल में कितना उत्पादन होगा, इनटू प्रति, प्रति वर्ष, प्रति वर्ष उत्पादन, इनटू प्रति वर्ष उत्पादन। यहाँ प्रति वर्ष उत्पादन का मतलब क्या है कि आप उस संपत्ति का एक साल में कितना उत्पादन हो रहा है, हर साल कितना हो रहा है, वो की उत्पादन की बात है। देखिए रिक्तीकरण विधि को इंग्लिश में हम बोलते हैं डिप्लेक्शन मेथड, डिप्लेक्शन मेथड यानी ऐसी संपत्तियां जिनका धीरे धीरे क्षय हो जाएगा, जो समाप्त हो जाएगी, जैसे तेल के कुएं हैं, खाने हैं, खदानें हैं, है ना, कोयले की खान है, सोने की खान है, सोना तो कोयला में सोना मिलता है, तो वो जो धीरे धीरे समाप्त होने वाली है, जो प्राकृतिक संसाधनों से हमें मिलती है, तो उनको उसके लिए फॉर्मूला क्या है हमारा, संपत्ति की मूल लागत माइनस अवशिष्ट मूल्य, और संपूर्ण जीवन काल में वो कितना उत्पादन करेगी, टोटल प्रोडक्शन हमारे लिए कितना होगा, और इनटू करना प्रतिवर्ष कितना प्रोडक्शन होगा, प्रतिवर्ष कितना उत्पादन होगा, वो वार्षिक के अंदर आता है। तो मूल्यह्रास के इस टॉपिक के अंदर, मूल्यह्रास के इस महत्वपूर्ण टॉपिक के अंदर हमने मूल्यह्रास के अर्थ, मूल्यह्रास के अंदर जो शब्दावली है उसकी बात कर ली, मूल्यह्रास क्यों लगाते हैं कारण हमने अच्छे से समझ लिया है, मूल्यह्रास की दो महत्वपूर्ण हमारी विधियां, स्थायी किस्त विधि और क्रमागत ह्रास विधि की बात कर ली, और तीन एक्स्ट्रा जो विधियां हैं, अंकीय योग विधि, वार्षिकी विधि और रिक्तीकरण विधि। बाय the way मान लो इसका फॉर्मूला बेस पे क्वेश्चन पुटअप हो जाए तो मैंने आपको इसको एक्सप्लेन कर दिया है अच्छे से। अब इसी चैप्टर के अंदर मूल्यह्रास के अंदर ही एक टॉपिक और आता आपका आयोजन और संचय, रिजर्व एंड सरप्लस, उसके भी हम बात कर लेते हैं। एक महत्वपूर्ण टॉपिक आता है आपका आयोजन एवं संचय, तो अपन बात कर रहे हैं उसी टॉपिक की, प्रावधान, आयोजन या संचय। ठीक है जी, देखो अपन हेडिंग डाल रहे हैं प्रावधान, प्रावधान जिसका दूसरा नाम आयोजन भी है, और संचय। प्रावधान और संचय। प्रावधान को तो हम बोलते हैं प्रोविजन, प्रावधान को क्या बोलेंगे? प्रोविजन। और रिजर्व, संचय को बोलते हैं रिजर्व। प्रावधान, संचय, दोनों को अपन अच्छे से डिस्कस करते हैं। प्रावधान जिसका दूसरा नाम आयोजन भी है। प्रावधान, व्यापारी देखो अनिश्चितताएं रहती है, हर व्यक्ति को अनिश्चितता रहती है तो व्यापारी को भी अनिश्चितता रहती है। तो फ्यूचर में क्या हो जाएगा, क्या होने वाला है, बड़ी अनिश्चितता रहती है। तो भविष्य में होने वाली अज्ञात हानियों एवं खर्चों के लिए आयोजन का निर्माण किया जाता है। फ्यूचर के अंदर जो अज्ञात हानि कोई भी हो सकती है या कोई खर्चा हो सकता है, सॉरी प्रोविजन की बात करें, माफ कीजिएगा, प्रोविजन का मतलब है भविष्य में होने वाली ज्ञात हानियों एवं खर्चों के लिए, भविष्य में होने वाली ज्ञात हानियों और खर्चों के लिए, लेकिन उनकी राशि अज्ञात है, हमें उनकी राशि का पता नहीं है कितनी होगी, लेकिन यह पता है कि नुकसान जरूर होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, श्योर होगा, लेकिन उनकी अमाउंट हमें पता नहीं है, उनके लिए आयोजन या प्रोविजन बनाया जाता है। आयोजन, प्रोविजन या प्रावधान बनाया जाता है। यानी ऐसे खर्चे या हानियां जो फ्यूचर में होगी, हंड्रेड परसेंट होगी, जिनको अपन रोक नहीं सकते, लेकिन उनकी राशि कितनी होगी नहीं पता है, तो अपन उनके लिए क्या बनाते हैं? प्रोविजन बनाते हैं। और संचय ठीक इसका अपोजिट, यानी ऐसी हानियां या खर्चे जिनको अपने पता ही नहीं है कौन से खर्चे होंगे या कौन सी हानियां होगी, और जिनकी राशि भी नहीं पता है, उनके लिए क्या बनाते हैं? संचय बनाते हैं, प्रोविजन बनाते हैं। ठीक है जी। जो आयोजन है उसका जो निर्माण किया जाता है वो लाभों में से किया जाता है। आयोजन का निर्माण लाभों में से, प्रॉफिट में से किया जाता है। और संचय जो है उसका जो निर्माण किया जाता है वो लाभ हानि नियोजन खाते के माध्यम से किया जाता है। ठीक है, और अपन डिस्कस करते हैं इसका दोनों का डिफरेंस क्या क्या है, पॉइंट डाल करके अलग से ध्यान से समझना, बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक है ये आयोजन एवं संचय वाला। अलग अलग अपन इसको देख रहे हैं। सबसे पहले इस साइड में अपन लिख देते हैं प्रावधान। प्रावधान का मतलब होता है आयोजन, प्रावधान का दूसरा नाम क्या है? आयोजन। ठीक है जी। अब इनकी बाउंड्री बना देते हैं, एक सीमा रेखा डाल देते हैं। ये बॉर्डर है, बॉर्डर से इधर उधर नहीं जाना है वरना कहीं पे भी हमला हो सकता है, बॉर्डर का ध्यान रखना है। आयोजन या प्रावधान। और इधर लगा देते हैं अपन संचय, जिसको हम बोलते हैं रिजर्व।
ठीक है, वो था हमारा प्रोविजन। ये हमारा प्रोविजन है। प्रोविजन और रिजर्व दोनों की अपन बात करते हैं, पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं। सबसे पहली बात, ये तो ज्ञात खर्चों और हानियों के लिए आपका खर्चा क्या होना चाहिए, ज्ञात होना चाहिए, ज्ञात खर्चा या हानि होना चाहिए, लेकिन उनकी राशि कैसी होनी चाहिए, अज्ञात होनी चाहिए। राशि अज्ञात होनी चाहिए, राशि का पता नहीं है। अब हम संचय की बात करें तो इसका ठीक रिवर्स, अज्ञात खर्चों एवं हानियों के लिए खर्चा भी क्या होगा, अज्ञात होगा, और हानि भी क्या होगी, अज्ञात होगी, लेकिन उनकी राशि भी क्या होगी, अज्ञात होगी। दोनों चीजें अज्ञात राशि होगी और अज्ञात ही खर्चा होगा। दूसरी हम बात करें तो ये जो बनाते हैं, इसका जो क्रिएशन होता है, जो निर्माण जो होता है, अपन इसको बनाएंगे ना प्रोविजन, तो वो किससे बनाते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से। किससे बनाएंगे इसको अपन, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से क्रिएट करेंगे। और संचय का जो क्रिएशन होगा, जो निर्माण होगा, वो profit and loss appropriation act के माध्यम से होता है। तीसरा, ये जो आपका प्रोविजन है ये लाभों पर प्रभार है। अभी अभी ताज़ा ताज़ा मैंने आपको बताया था, लाभों पर प्रभार यानी बनाना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है भैया, प्रोविजन तो बनाना ही बनाना है। और नंबर तीन, ये लाभों का नियोजन है, लाभों का अच्छे से उपयोग करना है। पैसे पड़े हैं, अच्छा उपयोग करो, ताकि अज्ञात हानियां या अज्ञात जो राशि है, हानियों की राशि है, उससे निपटा जा सके। चौथी जो हम इसके महत्वपूर्ण बात बात करते हैं, इसका जो यूज है, जो लाभांश वितरण में नहीं कर सकते, लाभांश वितरण, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिविडेंड, लाभांश वितरण में उपयोग नहीं कर सकते, और इसका उपयोग संचय का अपन लाभांश वितरण में कर सकते हैं। लाभांश अगर वितरण करना है तो इसका यूज अपन कर सकते हैं। और एक महत्वपूर्ण बात, इसको बनाना अनिवार्य है, प्रोविजन आपको क्रिएट करना ही पड़ेगा, कंपलसरी है, अनिवार्य है। ये अनिवार्य नहीं है, अनिवार्य नहीं है। बनाओ तो भैया आपकी मर्जी है, नहीं बनाओ तो आपकी मर्जी है। तो प्रोविजन तो बनाना अनिवार्य है और संचय बनाना अनिवार्य नहीं है। अब बात करते हैं ऑब्जेक्ट क्या होता है, क्यों बनाते हैं, क्या जरूरी है। आयोजन और संचय बनाना जरूरी थोड़ी है, ऐसे बिजनेस नहीं कर सकते क्या? लेकिन उद्देश्य भी है इसका, कुछ जरूरी भी है। तो देखते हैं इसका जो उद्देश्य है वो Depreciation जो है, या हमारी जो अन्य संपत्तियां हैं, Depreciation या जो हमारी संपत्तियां नहीं दायित्व है, सॉरी, Depreciation जो हमारी अन्य दायित्व है, उन दायित्वों से निपटने के लिए, ठीक है, उन दायित्वों की पूर्ति के लिए। और ये जो है ये हमारी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए, आर्थिक स्थिति को मजबूत करना है, बिजनेस की इकोनॉमिक कंडीशन को स्ट्रांग बनाना एकदम, तब हम क्या बनाते हैं, रिजर्व क्रिएट करते हैं। और जितनी भी अज्ञात हानियां हो सकती है, है ना, जिनका पता ही नहीं चले, अचानक से हो जाए, उनसे निपटने के लिए अपन क्या बनाते हैं, संचय बनाते हैं, है ना। कई बार बड़ी बड़ी जो फर्में होती है उनके अचानक से आग से उनका माल नष्ट हो जाता है, है ना, उनकी फैक्ट्री जल करके खाक हो जाती है, और चंद दिनों के बाद में वो क्या करते हैं, वापस बैक एकदम कहते हैं ना, वो तैयार होकर के आ जाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, उन्होंने अच्छे रिजर्व बना रखे होते हैं, अच्छे रिजर्व क्रिएट कर रखे होते हैं ताकि वो वापस एस्टेब्लिश हो जाए, वापस तैयार हो जाए। नोएडा के अंदर हल्दीराम की एक फैक्ट्री बनी हुई थी, बहुत बढ़िया नमकीन की फैक्ट्री बनी हुई थी, और उसमें कोई मिस्टेक हो गया, वो आपका बॉयलर फट गया था, पूरी की पूरी जल करके नष्ट हो गई। लेकिन उन्होंने वापस हाथों हाथ एस्टेब्लिश कर लिया। क्यों? क्योंकि उन्होंने अच्छे रिजर्व क्रिएट कर रखे थे, ठीक है। अगली हम बात करें तो इसमें जो पैसा लगाते हैं प्रोविजन में, उसका विनियोग जो होता है बाहर विनियोग नहीं करते हैं, और इसमें जो पैसा बचा कर रखते हैं उस राशि को विनियोजित कर देते हैं अपन, बाहर विनियोजित, सामान्यतः बाहर विनियोजित कर दिया जाता है। बाहर का मतलब व्यापार से बाहर करने से है, व्यापार के अंदर पैसा रखना व्यापार के अंदर ही है, और व्यापार से बाहर लगा देना, कोई शेयर या डिबेंचर खरीद लेना, व्यापार का आपका बाहर का उपयोग है। इसके अपन मैं बात करूं, इसके उदाहरण की, इसके एग्जाम्पल की मैं बात करूं तो इसका एग्जाम्पल हो सकता है प्रोविजन फॉर बैड डेट्स, डूबत एवं संदिग्ध ऋणों के लिए, प्रोविजन फॉर Depreciation, Depreciation का इसका एग्जाम्पल हो सकता है, प्रोविजन फॉर टैक्स, ये आपके आयोजनों के एग्जाम्पल हम ले सकते हैं। और मैं इसके एग्जाम्पल की बात करूं, रिजर्व के उदाहरण की बात करूं, एग्जाम्पल की बात करूं, तो इसका बेस्ट एग्जाम्पल है जनरल रिजर्व। कौन सा रिजर्व? General reserve. दूसरा इसका एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कैपिटल रिजर्व है, कैपिटल रिजर्व या डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व है, डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व है, जिसको लाभांश समानीकरण कोष भी बोलते हैं। तो ये आपका मूल्यह्रास के टॉपिक के अंदर ही आपका ये प्रावधान और एक संचय का महत्वपूर्ण पॉइंट है और बड़ा ही महत्वपूर्ण है, इसमें से क्वेश्चन लगभग पूछ लिया जाता है। तो प्रावधान का मतलब मेन डिफरेंस समझना, प्रावधान का मतलब ज्ञात हानियां, राशि अज्ञात। संचय का मतलब हानि और राशि दोनों ही अज्ञात, नहीं पता है, ठीक है। ये तो हमारा था पहला इनका डिफरेंस का पॉइंट, अर्थ भी क्लियर और डिफरेंस भी क्लियर। दूसरा, जो प्रोविजन का निर्माण होता है, क्रिएशन होता है, वो लाभ हानि खाते के माध्यम से होता है। लाभ हानि खाते से प्रोविजन अपन बनाते हैं। और संचय का जो निर्माण होता है वो लाभ हानि नियोजन खाते के माध्यम से होता है। लाभ हानि नियोजन खाता मतलब जब लाभ हानि खाते से हम प्रॉफिट निकाल लेते हैं, नेट प्रॉफिट निकाल लेते हैं, तो उसको हम ट्रांसफर कर देते हैं लाभ हानि नियोजन खाते में, जिसको हम P and L appropriation account बोलते हैं, उसके अंदर ट्रांसफर कर देते हैं। ठीक है जी, तो ये P and L appropriation account से क्रिएट किया जाता है। क्या? संचय, रिजर्व इससे क्रिएट किया जाता है। तीसरी महत्वपूर्ण बात, जो प्रोविजन जो आपके होते हैं वो लाभों पर प्रभार है, यानी आपको देना ही पड़ेगा, प्रोविजन क्रिएट करने ही पड़ेंगे। लेकिन ये जो आपका संचय है वो आप लाभों का नियोजन है, एक अच्छा सा यूज है। प्रॉफिट आपके पास बचे थे और आपने उनको व्यापार से बाहर इन्वेस्ट कर दिया, और जब भी कोई कठिन परिस्थिति आती है उन सब पैसा काम में आ जाता है। तो ये लाभों का अच्छा नियोजन है, अच्छी प्लानिंग है। ठीक है, और अच्छे बिजनेसमैन को, बढ़िया बिजनेसमैन को अपना नियोजन करना चाहिए, रिजर्व में क्रिएट करना चाहिए, संचय बनाना चाहिए। चौथा महत्वपूर्ण, लाभांश वितरण, डिविडेंड। जब डिविडेंड बांटा जाता है तो आयोजन की राशि काम में नहीं ली जा सकती। ठीक है, लेकिन संचयों की राशि काम में ली जा सकती है, संचयों की राशि लाभांश वितरण के काम में ली जा सकती है। पांचवी महत्वपूर्ण बात, आयोजन बनाना अनिवार्य है, बनाना ही पड़ेगा आपको, कंपलसरी है, जबकि संचय बनाना अनिवार्य नहीं है। ओके जी, नेक्स्ट आपका ऑब्जेक्ट की बात करें, क्यों बनाते हैं, क्या जरूरत है? तो प्रोविजन क्यों बनाते हैं? जो Depreciation है या अन्य कोई दायित्व है उनकी पूर्ति आसानी से की जा सके, इसलिए हम क्या करते हैं, प्रोविजन क्रिएट करते हैं, है ना। इस बहाने पैसे बच जाते हैं, रिजर्व हो जाते हैं, अलग से रह जाते हैं। और दूसरा हमारा जो संचय है, संचय व्यापार की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए, इकोनॉमिक कंडीशन एकदम स्ट्रांग करने के लिए बनाते हैं। और हमारा जो दूसरा आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए, हाँ, और दूसरा इसके अंदर जो अज्ञात हानियां हैं और अज्ञात जो उसकी जिनकी राशि है उनको पूर्ति करने के लिए बनाते हैं। सात नंबर, आयोजन की राशि को लगभग व्यापार के अंदर रखा जाता है, व्यापार के बाहर विनियोजित नहीं किया जाता है, जबकि संचयों की राशि को व्यापार से बाहर इन्वेस्ट कर दिया जाता है। और बाहर का मतलब किसी दूसरी फर्म में, दूसरी कंपनी में उसके शेयर डिबेंचर परचेज कर लेना, किसी को इंटरेस्ट पर दे देना, ताकि फिक्स इनकम मिलती रहे। फिर एग्जाम्पल की बात की तो आयोजन के जो हमारे एग्जाम्पल है वो है प्रोविजन फॉर Depreciation यानी मूल्यह्रास के आयोजन, प्रोविजन फॉर टैक्सेशन कर के लिए आयोजन, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स संदिग्ध ऋणों के लिए आयोजन। ये आपकी किसके एग्जाम्पल थे? प्रोविजन के या आयोजन के। और संचयों के जो एकदम उदाहरण या एग्जाम्पल है वो जनरल रिजर्व है, कैपिटल रिजर्व है, डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व है, ये इसके एग्जाम्पल थे। तो ये हमारा मूल्यह्रास का चैप्टर आयोजन एवं संचय के साथ में समाप्त हुआ। आई होप आप सभी को अच्छे से समझ आ गया होगा। आप सभी को very very thank you, thanks.